Hey guys, welcome to the ultimate channel, मेरा नाम है अदित्या, तो guys हमारे आज के इस एपिसोड में हम एक ऐसे इंसिडेंट के बारे में बात करेंगे, जिससे सुनके शायद आपका दिल सहम जाए, शायद आपको रोना भी आए या फिर आपको बहुत गुस्ता भी आ सकता है, क्योंकि ये कुछ ऐसी हरक वाइरल हुई थी, जिसमें कुछ ऐसे डिस्टरबिंग सीन्स थे, जिसको देखके सभी लोग काफे निराश हुए थे, सभी लोगों को गुस्सा भी आया था, और सोशल मेडिया पे ऐसा गुस्सा देखने को मिला हमें, so guys, ये वीडियो एक इंस्टाग्राम पेज पे पोस में है, अब इंसिनिट में क्या हुआ इसके बारे में हम थोड़ा बाद में डिसकस करते हैं, लेकिन सबसे पहले जानते हैं डॉग के बारे में, तो ये जो डॉग है, इसका नाम है मीना, ये एक फीमेल डॉग है, जिसकी एज अराउंड थी यर्स के आसपास है, और इसकी ओनर है, उसके पास कई चिकन्स और डॉग्स भी थे, तो उनका भी पीछा करती थी, और मीना की जो ओनर है, उसके घर के आसपास जो नेबर्स रहते थे, वो भी मीना के ओनर से काफी जादा परिशान थे, क्योंकि उन्होंने देखा है कई बार, कि वो अपने आनिमल्स को, कि मीना की जो ओनर है, जिसने उसे तीन साल से रखा है, जिसने उसे बड़ा किया है, उसकी ओनर को पता नहीं किस बात पे मीना के उपर, यानि जो डॉग है, उसके उपर इतना गुस्चा आया, किस हरकत की वज़स है, कि उसके ओनर ने उसको एक बोल से बान दिया, अपने गर केपीछे फिर उसके बाद उसका जो face है यानि कि जो muscle है उसको भी किसी चीज़ से बाण दिया ताकि वो चिला ना सके फिर उसके बाद वो उसका हाथ पकड़ती है और खीच के एक wooden block पर रखती है उसका हाथ फिर उसके बाद meat काटने वाले जुँ होते हैं याने की butcher knives, वो knife से उसके पंजे को एक काट देती है और वहाँ पे सभी लोग से पता नहीं कौन वीडियो बना रहा था, कौन क्या कर रहा था किसी ने भी उस dog की help नहीं की, किसी ने भी उस woman को नहीं रोका जिसने ये घटिया हरकत, ये खिनोनी हरकत की है एक dog के साथ अभी तक, लेकिन ये वीडियो सोशल मीडिया पे काफी जादा viral भी हुई है और लोगों ने इसके उपर काफी जादा गुसा भी दिखाया है और तो और ये औरत इतनी जादा घटिया है, इतनी जादा cold hearted है जिसमें कोई feelings भी नहीं है, उसने इस dog को ना medical treatment करवाया ना कहीं लेकर गई, इसने उस dog को बस ऐसे उसका पैर जो है चौप करके गुसे में आके फिर उसको ऐसे ही छोड़ दिया कई दिनों के लिए फिर उसके बाद जब ये वीडियो काफी जादा viral हुई तो local animal activist जो थे वो वहाँ पे गए मीना को बचाने के लिए और तब भी उसकी owner उसको छोड़ने को राजी नहीं थी कि नहीं जाने दूंगी मैं, बट फिर उसके बाद social media जो online community है उसने मीना की owner के उपर काफी जादा pressure डाला फिर उसके बाद वो animal activist जो थे, वो उसके बाद मीना को ले कर गए एक medical treatment करवाने के लिए ताकि अच्छे से हो सके क्योंकि उसको काफी दिनों तक ऐसी खुला छोड़ दिया गया था उसके wounds में से काफी जादा blood निकला था चोकि वीडियो में दिख रहा है बट वो बहुत ही जादा disturbing है मैंने वीडियो नहीं देख पाया हूँ अभी तक बट फिर उसके बाद जैसे तैसे करके वो animal activist उसको ले के जाते हैं मीना को डॉक्टर के पास और डॉक्टर भी वो देख के काफी जादा हैरान होते है और उनको भी काफी जादा मशक्कत करनी पड़ती है उस wound को ठीक करने के लिए एक और sad बात ये है कि वीडियो नाम में animal protection के against कोई भी lawn नहीं है तो इस घटिया हरकत जो की है इस औरत ने ये घटिया हरकत की है वो एक डॉक को लेकर आई जिसको उसने 3 साल तक बड़ा किया 3 साले काफी लंबा टाइम होता है जिसको 3 साल तक बड़ा किया उसका ख्याल रखा बट फिर उसमें ऐसा किस तरीके का गुस्सा आगया कि उसने सीधा उसको बांध के उसको पकड़ के अपने डॉग का सीधा हाथ काट दिया और तो और ऐसी हरकतों के अगेंस्ट कोई कुछ कहे भी नहीं सकता क्योंकि वियतनाम में अनिमल प्रोटेक्शन के अगेंस्ट कोई लौ है ही नहीं अब इस डॉग को जस्टिस कैसे मिलेगा ये तो हम नहीं बता सकते बट अगर कर्मा नाम की कोई चीज है तो कर्मा इस औरत को जरूर पनिश करेगा क्योंकि एक डॉग है जो की बोल नहीं सकता बेजुबान है और अपनी ओनर से बहुत ही ज़ादा प्यार करता है जिसके लिए वही पूरी उसकी दुनिया है लेकिन फिर जब वो उसके साथ ऐसी हरकते करे तो कोई words नहीं है कहने के लिए कि इस औरत के साथ क्या होना चाहिए बट होप करते हैं कि एक ना एक दिन इसने जो हरकत की है इसकी सजा इसको ज़रूर मिलेगी आप इस बारे में क्या सोचते हैं नीचे कॉमेंट करके ज़रूर बताए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजे ताकि सभी लोगों को इस बारे में पता चल सके डॉक से रिलेटिड और ऐसी वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चानल को और वो बेल आइकन ज़रूर दबाए थैंक यू